गुड इवनिंग बच्चों। आज की इस क्लास में आप लोग पढ़ेंगे kaksha 10 की एनसीईआरटी गणित प्रश्नावली 12.2 का क्वेश्चन नंबर थर्ड से। क्वेश्चन नंबर सेकंड तक आप पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। स्क्रीन पर आपको क्वेश्चन दिख रहा है ना, जरा ध्यान से देखिए क्या कहता है। कह रहा है कि एक घड़ी की अ, मिनट की जो सुई है उसकी लंबाई 14 सेंटीमीटर है, 14 सेंटीमीटर है। इस सुई द्वारा 5 मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। एक क्लॉक बना लीजिए बेटा, देखो इधर साइड में बाबू बना लीजिए एक क्लॉक, एक घड़ी, ऐसे ये बन गई। तो घड़ी में ऐसे ही तो लिखा होता है, देखे हो कि नहीं सभी? ऐसे घड़ी बनाना आसान होता है, ऐसे जैसे मैं बनाया, देखो सारे नंबर भी इसमें आ जाएँगे और दिक्कत भी नहीं होगी, है ना। तो कह रहा है कि जो मिनट वाली सुई है ना, वो 5 मिनट में कितना क्षेत्रफल मतलब घेरेगी वो निकालना है, ठीक है। आ, 5 मिनट कब होता है ये, इस पे, और 5 मिनट जब इस पे जाता है तो होता है, आप सबको पता है, घड़ी देखना जानते हो, है ना, बहुत सिंपल है। चलिए लिखिए, पहले मैं बताता हूँ क्या लिखोगे। आ, मिनट वाली सुई से 5 मिनट में बना कोण बराबर, मिनट वाली सुई से 5 मिनट में बना कोण बराबर, इंग्लिश में लिखिए angle described in 5 minute, angle described in 5 minute equal, Hindi English दोनों में बोल रहा हूं, अगर समझोगे तो सब समझ में आएगा, ठीक है। देखो बाबू, अगर ये टोटल कोई सुई घूम जाती है, मान लो एक से लेकर के फाइनल और फिर एक पे आ जाती है, तो कितने का कोण बनाएगी बताओ भाई। सिंपल सी बात है, कोई इंसान अगर ऐसे खड़ा है, ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूमा, फिर ऐसे आ गया, तो 360 होता है ना, 360 होता है ना, तो टोटल कितना होता है 360। तो ये 360 आप रखोगे अपन। यहाँ पर एक चीज आपको और ध्यान देना है, ये जो घंटे वाली सुई है, अगर ये पूरा पूरा एक बार घूमती तो एक घंटे होता है, होता है ना। मिनट वाली पूरा पूरा एक बार घूमती तो क्या होता है, मतलब एक घंटे का मतलब सॉरी 60 मिनट होता है ना। वैसे मिनट वाली घूमती है तो 60 क्या होता है, मिनट होता है। वैसे सेकंड वाली घूमती तो 60 सेकंड होता है, है ना। तो इसमें तो मिनट और घंटे दोनों चलेगी ना, तो आप इसे क्या करोगे, 60 से भाग दे दोगे, यही आपका होगा 5 मिनट में जो कोण बनाएगी। नहीं, ये 1 मिनट में बना कोण है, ये 1 मिनट में बना एंगल है, ठीक है। 5 मिनट में निकालना है तो इसे 5 से गुणा कर दोगे, 0 0 काट दो, छः छः छत्तीस बराबर 30, यानी 5 मिनट में 30 अंश का कोण बनाएगी। भाई सिंपल सी बात है, 30 अंश का बनाएगी, क्यों? क्योंकि देखो ये 12 ट्वेल्व पार्ट में बटा है ना, ट्वेल्व तक नंबर है ना। अगर बारह से इसे गुणा करोगे, बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ आ जाएगा ना, यानी टोटल कोण तीन सौ साठ अंश का बनाती है जब सुइयां चलती हैं तो। ठीक है, ये समझ गए, ये पाँच मिनट का हो गया। आगे इसमें क्या कह रहा था, ये तो कोण आया, हमें इसका एरिया निकालना है, इतना जितना ये घेर रहा है ना। नीचे लिखो area swept in five minute, या फिर पाँच मिनट में आ, सुई द्वारा रचित क्षेत्रफल। लिखो पाँच मिनट में सुई द्वारा रचित क्षेत्रफल, पाँच मिनट में सुई द्वारा बनाया गया क्षेत्रफल। हिंदी में बोल दे रहा हूँ, लिख लो भैया। हाँ, area swept in five minute, तो क्या करोगे, थीटा अपान थ्री सिक्सटी, ये फार्मूला होता है, ठीक है, याद रखना। Theta upon three sixty into total घूमेगा, मतलब ये वृत्ताकार है ना, यानी वृत्त का क्षेत्रफल जो होता है पाई आर स्क्वायर. ठीक है, थीटा का मान कितना है यहाँ पर, थीटा का मान भाई सिंपल सा है, दिया है ना, आ, कितना कोण कितने का बन रहा, तीस का, अपान थ्री सिक्सटी इंटू पाई का मान रख दीजिए बाईस बटा सात, आर का मान त्रिज्या देखो चौदह सेंटीमीटर दी है क्वेश्चन में ना, आर का मान फोर्टीन है, स्क्वायर है इसलिए दो बार कर दोगे। हल कर लीजिए, क्वेश्चन स्क्रीन से मैं हटा देता हूँ। चलिए बहुत आसान है, आप एक जीरो से एक जीरो काट देंगे, तीन से इसको काटेंगे, तीन एक कम तीन, बारह तीन छत्तीस होता है, सात से इसको काटेंगे दो हो जाएगा। अब आ, छः से इसको काट सकते हैं, नहीं दो से, दो छंग बारह, ये ग्यारह आ जाएगा, दो एक कम दो, दो तीन छः। आप अगर देखते जाओ तो कितना ऊपर बच रहा है, फोर्टीन और इलेवन ना, गुणा करोगे चौदह का ग्यारह में तो एक सौ चौवन आएगा बटा तीन सेंटीमीटर का स्क्वायर, चूंकि ये क्या है, क्षेत्रफल है, एरिया है, है ना। इसी के साथ आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट होता है। अगर किसी के मन में कोई डाउट है तो बताइए। ये फार्मूला था आपका, इसमें डाउट नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी सुई जो है कोण बना रही जितना भी ना, आपको क्या करना, तीन सौ साठ को साठ से अगर सॉरी तीन सौ साठ को साठ से भाग करोगे तो एक मिनट में बना कोण आएगा। अगर पाँच मिनट में बना कोण निकालना है तो पाँच से गुणा कर दो, पंद्रह मिनट में बना कोण निकालना है पंद्रह से गुणा कर दो, सिंपल है। अगला क्वेश्चन दिखाइए, चौथा नंबर। चौथा देखिए क्या कहता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए वीडियो पीछे करके अगर नहीं देखे थे भैया, जल्दी करो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी करो। कह रहा है कि 10 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर समकोण अंतरित करती है, यानी एक कोई सर्कल है जिसकी त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है, उसकी जीवा केंद्र पर समकोण यानी 90 अंश का कोण बना रही है। तो संगत लघु वृत्तखंड और संगत दीर्घ वृत्तखंड क्या करना है, इनके क्षेत्रफल निकालने हैं। संगत लघु वृत्तखंड का मतलब आपका माइनर पार्ट का एरिया निकालना, माइनर सेगमेंट का, ठीक है, और मेजर सेगमेंट अभी दिखाता हूँ। चलो लिखो फट से। देखिए कुछ बच्चे सोच रहे हैं मेरा नाम नहीं बोल रहे हैं। देखो बेटा कमेंट सबका आ रहा है। रोहित विश्वकर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं, आर्यन पाल जुड़े हैं, सरवन जुड़े हैं, सैल गौर जी जुड़े हुए हैं, हरदीप कश्यप जुड़े हुए हैं और ओम चौधरी जुड़े हुए हैं, आर्यन जुड़े हुए हैं। सबका कमेंट मैं देख रहा हूँ, बस बोल नहीं रहा हूँ क्योंकि पढ़ाना जरूरी है, ठीक है। अभी बहुत से बच्चे हैं, सबका नाम बोलूंगा बीच बीच में, बस पढ़ते रहो। चलो क्वेश्चन को मैं एक बार इंग्लिश में भी पढ़ दे रहा हूँ, सुन लीजिए। क्वेश्चन को इंग्लिश में कैसे है। A chord of a circle of radius 10 centimetre subtends a right angle at the center. Find the area of corresponding first minor segment, second major segment. Uh, पहले एक सर्कल बनाइए। सर्कल के अंदर आप माइनर और मेजर सेगमेंट बनाइए। देखिए अगर इस पे से एक जीवा खींची गई तो आपका ये दो पार्ट हो गया ना, दो सेगमेंट हो गए ना इस सर, आ, सर्कल के। अब इसमें ये चीज़ आप बना लेंगे, हमने इंट्रोडक्शन पार्ट में आपको बताया था। यहाँ पर ओ हो जाएगा, ये आपका एंगल हो जाएगा। और एंगल के बारे में कुछ बोल रहा है नहीं, आ, ये 10 सेंटीमीटर है रेडियस, इतना दिया है। और क्या कह रहा है, 90 अंश का कोण ना, त्रिज्या वाले वृत्त की स-, जो है केंद्र पर समकोण बना रही, यानी ये 90 बन रहा है, याद रखना है, ठीक है, क्लियर। आ, अब जो निकालना है कर लो फटाफट, हो गया, कोई दिक्कत नहीं, साइड में कर लेते हैं। हम्म, लिखिए, क्या लिखोगे, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट, इधर लिखो एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट। अभी इंग्लिश में हिंदी में बताऊंगा, रुके रहो। एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट ना, इसे आप हिंदी में क्या बोल सकते हो, अ, संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। लिख लो, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर, आगे लिखिए area of minor sector minus area of O A B, area of minor sector, अभी बताऊंगा, रुके रहो भाई, minor sector minus area of triangle O A B. देखो इसको हिंदी में क्या लिखोगे, आ, हिंदी में इसको तो लिखोगे आप लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर लघु चाप, हम्म, लघु चाप माइनस त्रिभुज ओ ए बी। लघु चाप और दीर्घ चाप मैंने आपको बताया था ना पढ़ना, अ, जब इंट्रोडक्शन पार्ट में। जैसे इस पे अगर कोई एक पॉइंट मान लो, इसको अगर ए बी ले लें, यहाँ पर एक पॉइंट मान लो हम कुछ भी मान लेते हैं, मान लो हमने क्यू ले लिया तो लघु चाप क्या होगा? बताया था ना आपको? एक पॉइंट यहाँ पर अगर मैंने क्यू ले लिया, इसको थोड़ा नीचे कर दो तो बताया था ना इसको कैसे पढ़ेंगे? ओ ए क्यू बी ऐसे पढ़ेंगे ना? तो जो ये लघु चाप है ना टोटल, इसमें से आपका जो ये ट्राइंगल बना, इसको घटा देंगे। समझने की कोशिश करो, ठीक है बाबू? ओ ए क्यू बी जो ये पूरा पूरा बन रहा है, उसके एरिया से त्रिभुज वाला घटा देंगे तो हमारा ये मिल जाएगा जो हमें निकालना है, ये ये जो मैं खींच रहा हूँ, समझ रहे हो? हमें इतना ही निकालना है जितना मैंने अभी अंडरलाइन किया है, इतना ही निकालना है, ठीक है? तो चलिए एरिया ऑफ माइनर सेक्टर रखिए। फार्मूला आपका होता है theta upon three sixty into pi r square ना, क्योंकि टोटल क्या है, वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो लग जाता है, minus half B into H. भैया ये त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र है ना, एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, इस त्रिभुज का भी तो क्षेत्रफल हो रहा है ना। अरे सिंपल सी बात है, ये आपका माइन एरिया माइनर सेक्टर का हो गया, ये आपका त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल का हो गया, मान रख दीजिए सबका। थीटा, थीटा का कोई मान दिया है क्या? हाँ थीटा का मान दिया है, एंगल नब्बे दिया है, थ्री सिक्सटी इंटू पाई का मान बाईस बटा सात इंटू एरिया दस दस दी गई थी, तो दस दस दो बार में एक बटा दो इंटू, देखो इस त्रिभुज में आधार और ऊंचाई आपका दोनों दस दस है, ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट परेशानी नहीं होना चाहिए। आगे बढ़े, जीरो से जीरो कट गया, नौ से ये कटा, नौ चौक छत्तीस हो रहा है ना। आप इनको काट दो, दो दूना चार, ये दो पंचे दस, दो से इसको काट दो तो ये ग्यारह आया, इधर कुछ बच रहा है, ग्यारह पचे पचपन, ऊपर बच रहा फिफ्टी फाइव, नीचे सात ना। देखो और कुछ बच रहा है तो बोलो। एक काम और भी कर सकते हो, इसमें इसका मान थ्री पॉइंट वन फोर भी रख सकते हो, ऐसा कुछ दिया था क्या? देखो नहीं दिया था तो कुछ भी रखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे तो बाईस बटा सात रख लो या थ्री पॉइंट वन फोर रखो, दोनों का मतलब एक होता है। तो साथ ही मेरे इलेवन फाइव और टेन का ऊपर गुणा कर लोगे तो आपका ये हो जाएगा ग्यारह पचे पचपन, दस पाँच सौ पचास बटा ये सात माइनस इसको काटोगे दो पंचे दस और ये पचास हो जाएगा, ठीक है। इसको भाग करोगे तो आप सेवेंटी एट पॉइंट फाइव आएगा, भाग करके देख लो, सात सत्ता उनचास है ना, बचेगा कितना? छः हो जाएगा साठ, सात अठे छप्पन, फिर चार बचेगा। ऐसे करोगे तो आपका ये ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव आएगा। ये क्या निकल रहा था, एरिया निकल रहा था ना, ना बाबू एरिया निकल रहा था, तो ये क्या हो जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये आपका हो गया क्या, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट, ठीक है। यहाँ पे लिखा नहीं गया था ना, सॉरी यहाँ पे माइनर लिख लो, माइनर सेगमेंट, लघु वृत्तखंड का क्या है, ये क्षेत्रफल है। यानी अभी तक हमारा जो एरिया आया बाबू सिर्फ इतने का आया है, जहां पे लाइनें खींची जा रही, देखो ये जितना मैंने खींचा है ये, अभी हमें पूरे वाले का निकालना है, ऊपर वाले का, कौन का निकालना है यहाँ ध्यान दो। अब हमें इसका निकालना है, ये जहां जहां मैं जितने में मैं इसको करूंगा उतने का पूरे का, समझ रहे हो, ये पूरे का निकालना है।
ऊपर वाला जो बन रहा है इसका निकालना है ये। अब इसके लिए भी ऐसे ही फार्मूला लगाओगे, ऊपर वाले का निकाल लोगे, जिसे दीर्घ वृत्तखंड बोलते हैं, मेजर सेगमेंट। लिख लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो फट से, इसको आगे बढ़ें, जल्दी करो, बहुत जल्दी। चलो अब इसमें लिख लो, हिंदी में लिख लो चाहे इंग्लिश में लिख लो, मैं दोनों लैंग्वेज बोलता हूँ। एरिया ऑफ, लिखो इसमें फट से, एरिया ऑफ, मेजर सेगमेंट, ठीक है। हिंदी में लिख लीजिए, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर। तो देखो बाबू, इसके लिए जो एंगल बनता है ऊपर 360 माइनस थीटा बनता है ना, मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया ना, 360 माइनस थीटा बनता है। तो क्या करोगे, ये 360 माइनस थीटा अपान आपका 360, चूंकि टोटल होता है, इसको क्या करेंगे, वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है उससे मल्टीपल कर देते हैं पाई आर स्क्वायर, ये सूत्र होता है। ये 360 माइनस थीटा अपान थीटा, ये सूत्र कैसे आता है, अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखा तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, देख लीजिएगा। नहीं मिलता है तो कमेंट करिएगा, या फिर अगर आपने प्रीमियम लिया तो नंबरों पे कांटेक्ट करिए, इंट्रोडक्शन पार्ट जरूर देख लीजिए, ठीक है। चलो सारे मान रख दीजिए। तो बाबू ये आपका 360 माइनस थीटा, थीटा का मान वहाँ पे क्या दिया है, देखो जरा क्या दिया है, 90 दिया है ना, हम्म, एंगल 90 दिया था ना वहाँ पे, तो 90 यहाँ भी यूज कर लोगे, ठीक है। तो चलो 90 रख दो फटाफट, क्योंकि केंद्र पर बन रहा है। ये 360 इंटू पाई का मान रख दो 3.14 इंटू आर, आर का मान रेडियस 10 ही तो दिया है, तो 10 इसमें भी रख देंगे। ये आप घटाओगे तो 270 आएगा, 360 गुणा 3.14 इंटू टेन इंटू टेन, एक जीरो से एक जीरो काट दो, इसको 9 से काटो, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस। आप इसे और आगे सिंप्लीफाई कर सकते हो, अभी 2 से काट दो, दो दूना चार, ये दो पंचे दस, अभी दो से ये और कटेगा तो दो पंचे दस, ऊपर आपका पाँच पाँच बच रहा है, आ, ये आपका एक तीन बच रहा है और थ्री पॉइंट वन फोर बच रहा है, है ना। तो पचम पच्चीस दिया कितना हो जाएगा पचहत्तर, कितना हो जाएगा पचहत्तर, यानी फाइनल में seventy five into three point one four ये बच रहा है ना। इनको गुणा करोगे तो two thirty five point five something आएगा, मल्टीपल करके देख लो, आप सबको गुणा करना आता है। तो ये क्या हो जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। देखो बेटा अभ्यास करोगे तो मल्टीपल वगैरह फटाफट कर लोगे, अगर नहीं अभ्यास करोगे तो फिर नहीं कर पाओगे। तो ये क्वेश्चन आपका डन हुआ। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत जल्दी करिए। हो गया? नहीं समझ में आया बताइएगा, टेंशन मत लीजिएगा। मिस्टर रवि कुमार कमेंट आ रहा है बेटा, काहे को परेशान हो, आ रहा है।
क्वेश्चन नंबर पाँच आपके सामने आ चुका है। देखो बच्चा, ये क्वेश्चन आप लोग होमवर्क करोगे, ठीक है? चौदह क्वेश्चन है, इसमें से मैं चौदह में से दस ग्यारह क्वेश्चन करवाऊंगा, तीन चार क्वेश्चन आपको होमवर्क मिलेंगे, उन्हें आपको करना होगा। कोशिश करिएगा, नहीं आएगा मैं लास्ट में बता दूंगा, चैप्टर खत्म हो जाएगा तो, लेकिन अभी नहीं बताऊंगा, ठीक है? इसको कर लीजिएगा, जिनको नहीं आएगा नो लिख के कमेंट करिए। आ जाएगा ना दीपक, मोहनी, सबको आ जाएगा? चलो, कुछ बच्चे कमेंट कर रहे हैं, उनका नाम अभी नहीं बोला जा रहा है, परेशान ना रहें, रोज जुड़ोगे तो बोलेंगे। अगला देखो छठा क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए। कह रहा है कि 15 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 60 अंश का कोण बना रही और दीर्घ वृत्त खंडों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसमें कुछ क्वेश्चन में कटा है क्या? हम्म, देख लो एक बार, कुछ कटा है क्या इसमें? हाँ, इसमें थोड़ा कटा है। कोण अंतरित करती है, ठीक है। उसके बाद है तो संगत लघु और दीर्घ वृत्तखंडों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। संगत लघु और दीर्घ वृत्तखंडों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, क्वेश्चन है। चलो हल करते हैं। देखिए लोग हमें यहाँ कुछ काम से बुलाते भी रहते हैं अगल बगल, वो भी करना पड़ता है। आइए पहले फिगर बनाते हैं। देखो बच्चों, पहले एक वृत्त ऐसे बना लीजिए, ठीक है, ये हो गया। अब देखो इसमें करना क्या है, जरा समझना थोड़ा सा, कोशिश करना। अ, कह रहा है कि इसमें साठ अंश का कोण बन रहा है ना, एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर साठ अंश का कोण बना रही है, तो पहले आप इसमें एक कोई जीवा खींचोगे। ये जीवा खींच लिया, ये सेंटर पर क्या कर रही है, साठ अंश का कोण बना रही है। तो यहाँ पे क्या करोगे, ये साठ अंश का कोण मान लो इसको ओ हो गया, इसको ए बी, कुछ भी ऐसे रख लो। और पंद्रह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले ना, यानी इसका जो रेडियस है बाबू कितना है, पंद्रह है। ये क्या है, पंद्रह है, ये दिया है। अब आगे जो जो कह रहा है कर लीजिए। लिखिए लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। हमें जो लघु वृत्तखंड यानी जो माइनर सेगमेंट है उसका क्या करना है, एरिया निकालना है। लिखिए area of minor segment, area of minor segment, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर, इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखिए, ठीक है, लघु चाप माइनस त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, लघु चाप का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज O A B, O A B, ठीक है, ओ ए बी का क्षेत्रफल, ओके क्लियर। तो क्या करोगे इसको, हाँ इंग्लिश में कैसे लिखोगे, इंग्लिश में सुन लो, area of minor segment equal area of minor sector, area of minor segment equal, कहने का मतलब हमें ये एरिया निकालना है जो फाइनल में, हाँ समझ रहे हो, ये निकालना है अभी नीचे वाला।
तो हम क्या कर रहे हैं पता है? जैसे मैं आपको इसको बताया था इंट्रोडक्शन पार्ट में, एक बार फिर से सुन लो। मान लो अगर इसका नाम सी हो गया तो हम पूरे का लघु चाप का क्षेत्रफल, ये लघु चाप का मतलब जो इसमें हम इंग्लिश में माइनर सेक्टर बोल रहे हैं ना, माइनर सेक्टर का मतलब ये है ओ ए सी बी। ओ ए सी बी ये क्या है? लघु चाप है। और लघु वृत्तखंड कौन है? लघु वृत्तखंड ये है जितने मैंने ये लाइन खींचा है, समझ रहे हो? तब इसमें से क्या करेंगे, टोटल से इसको घटाएँगे। तो लिखो बेटा, लिखो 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 बाबू, लिखो फटाफट लिखो, बराबर यहाँ लगा देते हैं। लघु चाप का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा? थीटा, सूत्र यही होता है, इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया हूँ, थीटा अपान थ्री सिक्सटी इंटू वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर ये होता है, ठीक है, माइनस त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल। देखो एक चीज यहाँ पे समझना, एक नई बात आपको बताता हूँ। अगर किसी भी वृत्त में सेंटर पर, केंद्र पर साठ अंश का कोण बन रहा है, इसको एक लाइन में समझ लो, नब्बे अंश से कम का कोण बन रहा है, नब्बे से कम का कोण बन रहा है, तो आप एक नया फार्मूला लगा सकते हो। नया फार्मूला कौन सा पता है? एक बट्टा दो आर का स्क्वायर साइन थीटा। लेकिन ध्यान रहे कोण नब्बे से कम ही बनना चाहिए, ये नया सूत्र है। बाकी तो आप जो लगाते हो रेगुलर उसको लगा ही सकते हो। नब्बे से अगर ज़्यादा का कोण है तो आप इसका यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो चलो रख देते हैं। थीटा, थीटा का मान कुछ दिया था, साठ दिया था ना शायद, दिया था ना भैया, थीटा का मान दिया था ना बाबू, साठ अंश दिया है, दिख रहा है कि नहीं? बटा ये तीन सौ साठ इंटू पाई, पाई का मान बाईस बटा सात रख दो या थ्री पॉइंट वन फोर रख दो, कुछ भी रख दो। आर, आर का मान पंद्रह, पंद्रह गुणे पंद्रह मतलब दो बार कर लो, माइनस हाफ ये fifteen into fifteen into sine theta. देखो थीटा का मतलब क्या है, थीटा का मतलब साठ अंश है ना बाबू, तो साइन साठ का मान जानते हो क्या होता है? रूट तीन बटा दो। साइन साठ अंश का मान, यहाँ पर तुम्हें मान भी आना चाहिए, रूट तीन बटा दो। इनको क्या करना, हल कर लेना है, कर लो। जीरो से जीरो कट गया, छः से इसको काट दो, वन अपान सिक्स हो गया। और एक काम अभी कर सकते हो, वो क्या है पता है, तीन से काट दो, तीन पचे पंद्रह, ये तीन दूना छः, दो से ये कट जाएगा, क्या कट जाएगा, काट लो, दो एक कम दो, ये दो एक कम दो, point five seven, one point five seven आएगा, काट लो, इतना तो जानवे करते हो। हम्म, अब देखो नीचे यहाँ पर कुछ नहीं बच रहा है, ऊपर वन पॉइंट फाइव सेवन बच रहा है और ये पंद्रह पच्चीस पचहत्तर बच रहा है, ठीक है। उधर वाला बाकी सब जो बच रहा है वो बच रहा है। तो आप एक काम कर सकते हो, इनका सबका जब गुणा करोगे ना बाबू, तो ये एक सौ सत्रह समथिंग आएगा, एक सौ सत्रह पॉइंट सेवन फाइव आएगा, माइनस ये पंद्रह का इसमें गुणा करोगे, ये दो भी इसमें है, नीचे देखो दो दूना चार है, ऊपर क्या है पंद्रह गुणे पंद्रह, इनका भी आप गुणा करोगे तो क्या हो जाएगा पता है तुम्हें कि नहीं? मैं बताता हूँ। इन्हें तुम काट लो तो ये सेवन पॉइंट पाँच आएगा, दो से इसको काट लो सेवन पॉइंट पाँच आएगा। इनका गुणा करो और रूट तीन रूट तीन का भी मान होता है, जानते हो कि नहीं? हम्म उसको भी रख लो। कितना होता है अंडर रूट तीन का मान, बोलो फट से बताओ। वन पॉइंट सेवन थ्री होता है ना? हम्म किताब में देखो दिया है वन पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है। तो बेटा आपका ये हो जाएगा फाइनल में seven point five, seven point five, one point seven three, इन सब का गुणा करोगे तो एक सौ सत्रह पॉइंट सात पाँच माइनस इसमें से आप इसको घटा दोगे जो भी आएगा, आप इसका वर्ग भी तो कर सकते हो, नाइन्टी सेवन आएगा समथिंग लगभग ना, लिख लो। इनका गुणा करोगे ninety seven point three one two five लगभग ये आएगा, इनको आप घटा लोगे तो ट्वेंटी पॉइंट फोर थ्री आएगा लगभग में, ठीक है, ट्वेंटी पॉइंट फोर थ्री। ये क्या था, एरिया निकाल रहे थे ना, सेंटीमीटर का स्क्वायर, समझ में आया ना? हाँ, इसे थोड़ा और डिटेल में लिखोगे अगर तो फोर थ्री सेवन फाइव तक जा सकता है, बस भाग देने के ऊपर है। आप लोग कहोगे ये कैलकुलेशन कैसे हो गया? देखो बेटा इसके लिए तुम्हें गुणा भाग आना चाहिए, कक्षा दस में पहुंचे हो ना, अगर नहीं आती मैथ ना तो रात नौ बजे वाली बेसिक मैथ पढ़ो, उसमें ये सब डिटेल में बताएंगे ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया। अब यहाँ पर आपको सिर्फ हम रूल बता सकते हैं, आपको काटना पीटना नहीं बताएंगे गुणा भाग, नहीं तो फिर बहुत लंबी हो जाएगी कहानी, ठीक है, ठीक है ना बच्चा। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। अभी इसमें का एक और पार्ट है, ये तो एक ही पार्ट हुआ ना। क्वेश्चन में देखो क्या दो पार्ट था ना। हम्म दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए कह रहा था ना। अभी क्या आया, लघुवृत्त खंड का आया, लघुवृत्त खंड का आया, हमें तो दीर्घ का निकालना था। लिखो दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल बराबर, देखो दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल बराबर या फिर एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट लिखो। देखो बाबू दीर्घवृत्त खंड का मतलब हमें इस बड़े वाले पार्ट का निकालना है, यानी अगर हम इसका नाम यहाँ पर क्यू रख दें तो हम इसे ऐसे बोल सकते हैं ओ ए क्यू बी। अब हमें ओ ए क्यू बी का एरिया निकालना है, ठीक है। इंट्रोडक्शन पार्ट अगर देखे हो तो समझ में आ रहा होगा कि ओ ए क्यू बी का क्या मतलब है, हा? तो ये पूरे पूरे जो वृत्त है उसका क्षेत्रफल से हम छोटके वाले जो हम अभी तक निकाल चुके हैं इसका क्या करें, घटा दें। हाँ, सिंपल सी बात है, इसको घटा दें, आ जाएगा एरिया ऑफ, लिख लो minus area of minor segment. तो माइनर सेगमेंट अभी अभी आया है, इसका मान रख दो पाई बटा जो पाई वाला है कितना आएगा भाई, पाई का मान थ्री पॉइंट वन फोर रख दो, इंटू are का मान पंद्रह दिया था ना, देखो पंद्रह तो दिया था, हम्म इसका भी आया था twenty point four three seven five something, छोटके वाले का अभी अभी निकाला है ना। हम्म क्या करोगे, गुणा कर लो, सबका गुणा कर लो, इनका गुणा करो, पंद्रह पंद्रह में कितना होता है दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस दिए हैं, इनका गुणा करोगे सात सौ छः पॉइंट नाइन फाइव समथिंग लगभग आएगा, करके देखो फाइव जीरो के लगभग आएगा ना, माइनस इनका twenty point four three seven five.
घटा लो सबको, सब ट्रैक कर लो आपस में, छः सौ छियासी लगभग आएगा, ठीक है? कितना आएगा? सिक्स एट्टी सिक्स पॉइंट और ये ट्वेंटी इसमें से घटेगा तो फाइनल में ज़ीरो सिक्स टू फाइव आएगा, ठीक है? Zero six two five centimetre का स्क्वायर, ये आपका हो गया फाइनल में जो निकालना था, ठीक है? देखिए जोड़ना घटाना ये आना चाहिए, कैलकुलेशन आपका तेज होना चाहिए। अगर नहीं आता तो आप PVRstudy का ज़ीरो लेवल मैथ पढ़िए। आपका बेटा छः क्वेश्चन हो गया बाबू, ठीक है? छः क्वेश्चन हो गया, परेशान ना रहें, जल्दी जल्दी पढ़ें, पूरा ये सब जल्दी से ही खत्म हो जाएगा। चैप्टर ट्वेल्व मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ पहले कि मैंने सोचा है कि चैप्टर नंबर ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह पहले पढ़ा दें, फिर आपको हम स्टार्टिंग के चैप्टर पढ़ाएंगे, आप परेशान नहीं होना है, ठीक है? जो बच्चों का पीछे शुरू का नहीं पढ़े हैं वो बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाएं, पहले पीछे का पढ़ लें, कठिन वाला पढ़े रहेंगे, बाद में मज़ा आएगा आसान वाले में, ठीक है? नहीं तो वैसे भी मैं पिछली बैच में सब पढ़ा दिया हूँ, चैनल पे सारा क्लास पढ़िए, जाके देख लो, पीछे वाला भी, पहला चैप्टर, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां सब पढ़ाया है। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं सभी को दिल से thank you, सबका कमेंट दिख रहा है मुझे। जो बच्चे देखिए रोज जुड़ते हैं उनका नाम हम बोलते हैं, जो नाम के लिए परेशान रहते हैं, जैसे कि पूजा राय जी जुड़े हुए हैं, निशान जुड़े हुए हैं, अनुभव जी जुड़े हुए हैं, लवकुश जुड़े हुए हैं, दीपक जुड़े हुए हैं, और कौन है ये, अ, कार्तिक जी जुड़े हुए हैं, तो सभी जुड़े हैं, सबका कमेंट मुझे दिखता है। बस मैं बोलता हूँ उन्हीं का जो रेगुलर आते हैं, जो एक दिन जुड़ते हैं बीच में उनका नहीं, ठीक है? तो रोज़ जुड़िए, आपका नाम बोला जाएगा।